दयावती जी हैं दिल्ली से, स्वागत है आपका।
नमस्ते मैम।
जी नमस्कार।
नमस्ते भाई साहब।
आदाब, जय हिंद। देखो हमारी बहन भी हमें रोज ही याद करती है।
रोज याद करती हूँ भाई साहब, क्योंकि बहुत सारे लोगों से बात होती है तो सब कहते हैं आपको ठीक हो गए, आपके हस्बैंड ठीक हो गए और आपकी भाभी सब ठीक हो गए, तो हमें भी दवाई बताओ।
हम्म,
जी।
इसलिए मुझे पूछना पड़ता है। फिर एक तो भाई साहब वो भाई वैसे तो ठीक हो गए, मतलब एकदम तो बैठ के उठते हैं ना तो ये गोड्डे की पाली में कट कट होती है कभी कभी।
अच्छा।
हम्म।
हाँ, और दूसरा मैं, मैंने गोंदसिया खाया था ना, मेरे पैरों में दर्द था और कमर में, तो मैं भी कति एकदम ठीक होगी। भाई साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं अपने भाई की खूब बड़ी उम्र के लिए, मेरी भी उम्र आपके लग जाए, खूब अच्छे से रहो, सबकी सेवा करते रहो और खूब खूब दुआ आपके लिए।
जी।
तो आप ये बताओ, मैं अभी बंद कर दूं अपना गोंदसिया खाना?
हाँ दयावती जी, वाकई आप हमारी बहन से किसी सूरत कम नहीं है और आपको भगवान ने फ़ायदा दिया, आपने फिर लोगों की बड़ी सेवा की, दूसरों को फ़ायदा पहुंचवाया। आप भी बंद कर सकते हैं और आपके भाई थोड़ा और कुछ दिन लें, और मेरे ख्याल से आपके भाई के पास अगर वेस्टर्न टॉयलेट ना हो तो उनसे कहें वो लगवा लें, नहीं तो बार बार परेशानी होगी तो मुझसे शिकायत ना करें। आप उन्हें खूब अच्छी तरह मेरी तरफ से आदाब बोलें, सलाम बोलें और ये बात समझा दें कि हमारे घरों में वेस्टर्न टॉयलेट अब ज़रूरी हो गया, कुछ ऐसा ही ज़रूरी हो गया जैसे और चीज़ों में बदलाव आया है, हमारे वेस्टर्न टॉयलेट का भी बदलाव आना ज़रूरी है, क्योंकि हमारे और आपकी उम्र के लोग हैं जिनको ज़्यादातर को तकलीफ़ होती है। अगर ये वेस्टर्न टॉयलेट हो तो उनको बहुत तकलीफ़ आसानी से ठीक हो सकती है। आप भी रोक सकते हैं उसे, और लेकिन सेवा मत रोकना, जब तक ज़िंदगी है लोगों की सेवा मत रोकना। मेरा यही आपसे अनुरोध है और बहुत दुआएं मैं भी करता हूँ आपके लिए, आप भी मेरे लिए दुआ करते हैं। और ये संपर्क भगवान ने बनाया है, देखो कब तक हम लोग जीवित रहते हैं, लेकिन जब तक जीवित रहना है सेवा नहीं छोड़नी। आपसे ये मेरा अनुरोध है।
जी। हिसार हरियाणा से हैं जगदीश जी, स्वागत है आपका।
ठीक है, हेलो।
जी
हाँ मैडम जी नमस्कार।
नमस्कार,
हाँ जी, हिसार से बोल रहा हूँ जी जगदीश। दो सवाल है जी मेरे।
पूछिए।
एक तो है जी, एक मेरे दाएं कंधे के अंदर झटका लगा था, उसमें दर्द रहता है।
हम्म।
और दूसरा ये है कि जी मेरा वेट कम करना चाहता हूँ, कोई दवाई बताइए आप।
ठीक।
जी।
अच्छा देखिए, वेट कम करने की जो दवा मैं बता रहा हूँ उसमें कोई दवा खर्च नहीं होती। और वो ये है कि देखिए, मैं मुझे अगर आप देख रहे हो, मैं बहुत दिन से, साल हर साल से आता हूँ चैनल पे, तो मैं खूब मोटा सा था और क्योंकि बहुत चैनल पे आता हूँ, छः सात आठ दस चैनल पर भी आता हूँ, तो मैं बैठे बैठे पेट बढ़ने लगा, वज़न बढ़ने लगा, वक्त मिलता नहीं। तो मैंने क्या शुरू किया है, चार महीने से कर रहा हूँ। एक प्याला दाल सुबह को पीता हूँ नाश्ते में, और इसी तरह का कुछ दोपहर में लेता हूँ, एक प्याले दाल के बराबर, और शाम को जितनी मेरी खुराक है उससे आधा खाना खाता हूँ। दिन में पाँच बार गर्म पानी पीता हूँ और एक घंटा धूप में पैदल चलता हूँ। अगर आप ये करें तो दवा की कोई ज़रूरत नहीं। रोज़ाना तोल के आप अपना वज़न तोल के पचास सौ ग्राम कम कर सकते हैं। इससे एनर्जी इतनी रहती है, ताकत इतनी रहती है। मेरा टेलर मुझसे परेशान हो गया कि जब भी कपड़े सिलवाता हूँ एक दो इंची कम हो जाती कमर, और फिर उसको वापस करता हूँ, उसने वो कहता अभी तो कराया था, अब फिर एक इंची दो इंची कम करा, तो मैं बिल्कुल स्लिम हो गया हूँ। ना पेट है देखिए, जबकि मैं साहिब वजूद हूँ, इतना मेरा जसामत कितनी है, मेरा मतलब लंबाई चौड़ाई बहुत है, लेकिन बड़ा इत्मीनान है। ऐसा आप भी कर सकते हैं। अच्छा, कम यहाँ जो आपकी तकलीफ़ है, उस हाथ से ज़ोर मत लगाएं कुछ दिन, एक दो महीने तीन महीने। और god siya नाम का एक काला गोंद अगर आपको असली मिल जाए तो आधा ग्राम सुबह आधा ग्राम शाम खाएं नाश्ते और खाने के बाद। लेकिन असली मिलना बड़ी टेढ़ी खीर है, बहुत आपकी तरफ बहुत नकली मिल रहा है। अभी हमारी बहन का फ़ोन था, वो तो बेचारी देख कर आती है कि कितना नकली मिल रहा है, कितने लोग ले रहे होंगे, फ़ायदा नहीं हो रहा होगा। तो आधा आधा ग्राम खाएं, असली मिल जाए तो पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है। आप लगातार इस्तेमाल करें तो फ़ायदा मुमकिन है।
जी। रामनाथ जी यूपी से, स्वागत है आपका।
हम हकीम साहब से बात करना मैडम।
जी रामनाथ जी आदाब, जय हिंद।
आदर
बताइए क्या सवाल?
हम हमारा शुगर है, ब्लड प्रेशर है, हार्ट है,
हम्म
तो इसमें आयु पचपन साल है।
क्या क्या आयु? अच्छा, अगर मैं आपको एक ही ऐसी चीज़ बता दूं जिससे आपके तीनों रोग, बल्कि और इससे भी ज़्यादा कोई रोग ना हो, तो आप मेरे लिए दुआ ज़रूर करना। दुनिया में एक सिरका जिसे जैतून का सिरका कहते हैं, अगर असली ले लें आप, तीन चम्मच सुबह दोपहर खाने के बाद पानी में मिला के पी लिया करिए, तीन चम्मच रात को। इससे आपके ये तीनों रोग कंट्रोल होना मुमकिन है। डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, हार्ट और कोलेस्ट्रॉल, पेट की परेशानी, लीवर की परेशानी और बहुत सारी परेशानियों के लिए फालिज वाले लोग भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे असली इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं। मेरी दुआ है कि आपको फ़ायदा हो जाए।
जी, पठानकोट से हैं संजीव कुमार जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
जी नमस्कार।
मेरा नाम संजीव है जी।
ठीक है,
मैं अपनी माता के लिए पूछना चाहता हूँ।
पूछिए,
जी संजीव भाई,
मेरी माता के ना दांत के ऊपर थोड़ा जैसे खड्डा खड्डा बन गया जी पूरे दांत में।
के खड्डा।
क्या बन गया?
थोड़ा थोड़ा
जी, उम्र क्या है उनकी?
उनकी उम्र कोई पचपन साल।
जी,
अच्छा देखिए, ये तो काम कैल्शियम और मल्टीविटामिन्स का है। हर तीसरे या चौथे दिन एक कैल्शियम मल्टीविटामिन्स की टैबलेट या कैप्सूल उनको दिया करें और इंतज़ार करें। अच्छा, ये वो लोग भी लें जो 40-45 साल के हो चुके हैं और जिनको कोई रोग नहीं है, तो उनकी हड्डियों के लिए, उनकी दांतों के लिए, उनकी मसूड़ों के लिए, उनकी जिस्म की मजबूती के लिए हर उस शख्स को लेना चाहिए, चाहे वो रोगी है चाहे नहीं है रोग। 45 साल के बाद लेनी अच्छा है अगर कोई रोग ना हो, वो मजबूती से पूरी ज़िंदगी गुजार सके। इसके लिए कैल्शियम और मल्टीविटामिन्स अभी उनको हर चौथे दिन दीजिए, फिर बाद में एक एक हफ्ते में एक गोली ज़रूरी है। जब तक जीवन है ये लेना एक लाभ लाभप्रिय कार्य है। आप उनसे ले सकते हैं, मेडिकल स्टोर वालों से, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो संजीव जी फ़ायदा आपको ज़रूर हो जाएगा अगर आपने एक एक बात लिख ली है, समझ ली है। अगर रॉ मटेरियल आपको मंगवाना है तो आपको करना क्या है, हेल्पलाइन नंबर पे आप बात कर सकते हैं। शिकायत दर्ज को एक ही हो सकती है आपको कि रॉ मटेरियल अभी तक क्यों नहीं पहुंचा है। 10 दिन हो जाते हैं, 15 दिन हो जाते हैं, लेकिन डिमांड बहुत ज़्यादा होती है और आपके घर तक हम असली रॉ मटेरियल ही पहुंचाते हैं। अब डिमांड ज़्यादा होने की वजह से आप लोग शिकायत कर देते हैं कि अभी तक नहीं पहुंच पाया है, लेकिन एक बात समझिए कि मार्केट में जो आप लोग असली नकली में पहचान नहीं कर पाते हैं, जल्दबाजी में कोई भी रॉ मटीरियल आप लोग ले लेते हैं तो वो आपको लाभ नहीं देंगे। तो इत्मीनान रखिए, थोड़ा सा संयम रखिए और इंतज़ार थोड़ा सा कर लीजिए, आपके घर तक असली रॉ मटेरियल पहुंचा दिया जाएगा, जिसके लिए आप लोग हेल्पलाइन नंबर पे बात कर सकते हैं। सुदेश जी हैं पानीपत से, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
नमस्कार हकीम साहब।
जय हिंद, आदाब।
जय हिंद। सर मेरा सवाल है, मेरे पति गड्ढा कूदते हुए गिर गए थे, वो आर्मी में है।
हम्म।
हम्म
और उस दिन हमने सवाल किया था लेकिन आपने जवाब बताया था, टीवी में कुछ खराबी हो गई थी, इस वजह से हम सुन नहीं पाए।
हम्म।
और उनके एक घुटने में दर्द रहता है, कट कट की भी आवाज आती है और थोड़ी सूजन भी आ जाती है। दवाई खाते हैं तो आराम हो जाता है, फिर वही शिकायत फिर शुरू हो जाती है। एक साल हो गया।
अच्छा, वो फौज में है या रिटायर हो गए?
और
कितनी उम्र है उनकी?
उनकी सैतालीस अड़तालीस साल है, फौज में ही है, अभी रिटायर होने वाले हैं जु, जुलाई में।
ठीक है, ठीक है।
जी।
अच्छा देखिए, आप लिख लें। देखिए, उनको आपको देना है god siya। god siya हम कहते हैं अपनी भाषा में, इसे आसान भाषा में काला गोंद कहते हैं। ये फौजियों के भी बड़ा काम आता है, क्योंकि फौज में जो ट्रेनिंग होती है उस वक्त तो पता नहीं चलता, लेकिन बाद में बड़ी तकलीफ होती है बुढ़ापे में। तो god siya यानी काला गोंद असली मिलना ज़रूरी है, नकली बहुत मिल रहा है। तो ये देखिए पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है। एक काला गोंद जो काले रंग का होता है, जायके में कड़वा होता है, लेकिन इसकी जगह लोग एलवा दे देते हैं, कोई कुछ दे देता है, कोई कुछ देता है। ये एलवा नहीं है, ये कोई और गोंद नहीं, एक अलग टाइप का गोंद है जो अगर आपको असली मिल गया तो पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है। एक ग्राम रोज़ाना खाना होता है, आधा ग्राम सुबह आधा ग्राम शाम, और फ़ायदा ये पाँच सात दिन बाद करता है, लेकिन ये रोग की जड़ पर काम करता है। अभी आप टीवी देख रहे थे तो एक त्यागी जी का फ़ोन आया था, किस कदर उनकी पत्नी को फ़ायदा हो गया। जिसको भी असली मिल गया उसको रोगमुक्त होना मुमकिन है। असली लेना आपकी जिम्मेदारी, आधा आधा ग्राम दिन में दो बार खिलाएं, सौ ग्राम भी असली मिल गया तो फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो दर्शकों देखिए, जो भी रॉ मटेरियल आप लोगों को हकीम साहब यहाँ पे बता रहे हैं, अगर आप लोग वो मंगवाना चाहते हैं तो हकीम साहब की कंपनी से मंगवा सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके। अगर मार्केट में आपको कहीं भी कोई भी रॉ मटेरियल दिखता है, चाहे वो god siya हो, गोंद मोरिंगा हो, जैतून का सिरका हो, एलोवेरा का सिरका हो, या फिर जैतून का नमक हो, कलौंजी का नमक हो, तमाम ये रॉ मटेरियल अगर कहीं भी आपको मार्केट में मिलते हैं, सबसे पहले क्वेरी कर लीजिए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके कि जो आपके पास रॉ मटेरियल है क्या ये असली है या नकली है। बिना पहचान किए आप लोग इसका सेवन बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग इसका सेवन करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर वो नकली हुआ। इसलिए मैं बार-बार आप लोगों से दर्शकों कहती हूँ कि कॉपी पेन लेके बैठिए, एक एक बात को नोट डाउन कर लीजिए। कार्यक्रम में कॉल नहीं लग पाता है, आप लोग हेल्पलाइन नंबर पे 24 आवर्स कभी भी कॉल कर सकते हैं। हकीम साहब, आप जो god siya का जिक्र यहाँ पे करते हैं, जो कि हर एक ऐसे व्यक्ति को मतलब अपने पैरों पे खड़ा कर देता है, जो कि ना तो चल पाता था, दर्द से दिन रात वो लड़ता रहता था और किसी ना किसी और का सहारा लेके उसे उठना पड़ता था। god siya का इस्तेमाल एक क्वांटिटी में करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर इसका अत्यधिक सेवन कर लिया जाए क्या उसका नुकसान भी हो सकता है?
और देखिए, god siya तो एक ऐसा रॉ मटेरियल है जो बहुत तेज़ है, लेकिन नहीं कभी हम हल्दी ज़्यादा यूज़ कर लें वो भी नुकसान दे सकती है, नमक भी ज़्यादा नुकसान दे सकता है, ब्लड प्रेशर बढ़ा सकता है, हर चीज़ नुकसान दे देती है।
बिल्कुल। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
पानी भी नुकसान दे सकता है अगर हद से ज़्यादा खा लिया जाए, खाना भी नुकसान दे सकता है। तो क्योंकि ये तो दवा का मामला एक रॉ मटेरियल है, काश पूरे हिंदुस्तान को असली मिल जाए, लोग नकली बहुत दे रहे हैं। अब इसकी डिमांड विदेशों से इतनी आ रही है, लेकिन इसका असली होना बहुत ज़रूरी है। और दुबई में इसकी बड़ी ज़रूरत है, खाड़ी के मुल्कों में, अमेरिका तक इसकी डिमांड है। असली की पहचान जिनको है उन लोगों को फ़ायदा होना मुमकिन है।
खुशी होती है दर्शकों हमें ये सुन के, ये जान के कि जो नुस्खे आपको हकीम साहब बताते हैं वो आपको रोग मुक्त बनाने के साथ साथ आपके मुंह पर एक मुस्कान आ जाती है कि हाँ यही वो ट्रीटमेंट था जिससे हम अभी तक चूक रहे थे। तो ऐसे ही आप लोग भी दर्शकों रोग मुक्त हो सकते हैं। कार्यक्रम लाइव है, लाइव आप लोग कोई भी रोग संबंधी अपना सवाल हकीम साहब से कर सकते हैं। बात अगले कॉलर से।